Hey guys, this is Abhilash और underrated मूवी सेक्शन के पार्ट टू में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं रिव्यू करूंगा Darbaan मूवी का। Darbaan मूवी आपको मिलेगी zee5 पर हिंदी ऑडियो में। मूवी का Runtime है 88 Minutes का और जॉनरा है Family Drama.
आके सजन तोरे करके मिलन ये हुआ रंग भरिया।
तो कहानी शुरू होती है रायचरण नाम के एक आदमी से, जो कि एक बच्चे का caretaker है और सडनली एक दिन वो बच्चा रायचरण की देखरेख से ही गायब हो जाता है। तो रायचरण कहता है कि वो खो गया है, बट उस बच्चे के पेरेंट्स का ये मानना है कि वो बच्चा रायचरण के पास ही है, क्योंकि रायचरण को कोई बच्चा नहीं था इसलिए। तो ये बच्चा सच में खो गया है या फिर वो रायचरण के पास ही है, ये सारी चीजें जानने के लिए आपको ये मूवी देखनी पड़ेगी।
नरेन बाबू ने रायचरण को अपना नौकर कभी नहीं समझा।
तो अब अगर स्टोरी की बात करें तो वो लिखी है Rabindranath tagore ने। उनकी एक शॉर्ट स्टोरी थी तो ये मूवी उसी का अडेप्टेशन है। बाकी ये मूवी स्टोरी पर उतना डिपेंडेंट नहीं थी, ये मूवी 100% अपने कैरेक्टर से कंधों पर थी कि वो लोग इस मूवी को उठा के आगे बढ़ेंगे। तो इसी चीज के चलते ये movie medium to slow paced है। आपको एक या दो ब्रेक्स लेने पड़ सकते हैं बीच में, क्योंकि ये मूवी इमोशनली काफी हैवी है। बट अगर कैरेक्टर्स की बात करें तो इस मूवी ने ब्रिलियंटली अपने कैरेक्टर्स को पर्दे पर उतारा है, जिसमें सबसे पहले है sharib hashmi, जिन्होंने रोल किया है रायचरण का। और ये मेरी एक व्यक्तिगत राय है कि sharib hashmi के करियर की सबसे बेस्ट मूवी मुझे ये लगी। मतलब उनकी स्क्रीन प्रेजेंस का एक एक मोमेंट आपके दिल में बहुत स्मूथली उतरता है। प्लस ये कैरेक्टर जितना परफेक्ट दिखाया है उतना इस कैरेक्टर में गिल्ट है और ये उस गिल्ट का प्रायश्चित या रिडेम्पशन करना चाहते हैं।
फिर वो अनुकूल का नौकर था, दोस्त था, भाई था या गुरु था, ये सोचना बेकार ही था।
Then comes sharad kelkar as Anukul Babu. इनका स्क्रीन टाइम 10 मिनट का ही था लगभग, बट बहुत पावरफुल था। और ये अपने कैरेक्टर में कुछ नया ऐड नहीं करते, बट ये कैरेक्टर के थ्रू आपको ये बताते हैं कि रायचरण और अनुकूल बाबू के रिलेशनशिप डायनामिक्स क्या हैं। ये आपको समझाने में हेल्प करते हैं कि क्यों ये एक नौकर को भी अपने से इक्वल मानते हैं और कुछ जगहों पर शायद अपने से बड़ा भी। Then comes rasika duggal, और प्लीज इनको कोई यार हीरोइन के लीड रोल्स में लेके आओ। She deserves it and she proves कि क्या बेहतरीन एक्टर्स में से है वो। अब भले ही उनका इस मूवी में चार या पांच मिनट का रोल था, बट she deserves it. फिर इसमें आती है flora saini, और चौंकाने वाली बात यह है कि इनके अंदर भी कुछ एक्टिंग स्किल्स हैं and I was blown away कि भाई ये भी एक्टिंग कर सकती है। और इनका रोल देखो दो या तीन जगहों पे ही था, बट ये पुलिस वाला जब सीन आएगा तो इस सीन में she did really good. बाकी कहानी की बात करें तो देखो प्लॉट होल्स हैं कुछ जगहों पर, जैसे कि एक मैं एक्सप्लेन करना चाहूंगा कि ये कहानी सेट हुई है 1970s और 80s में। तो ये बात थोड़ा हजम करना मुश्किल हो जाता है कि यार एक मालिक अपने नौकर को इक्वल दिखता है बिहार जैसी जगह पे, जहां पर रायचरण ऑब्वियसली एक दलित कास्ट से आता है और मालिक जो है वो एक ऊपर की कास्ट से है। तो मैं ये नहीं कह रहा हूं कि यार इक्वालिटी नहीं होनी चाहिए, बट थोड़ा सा फिर बिलीव करना मुश्किल हो जाता है। बाकी overall the story was good.
इसे पहचानते हो?
अरे हम तो 20 साल से इनको देखे तक नहीं है। अब तो ये।
सिनेमाटोग्राफी इस मूवी की चार चांद में पांचवा चांद ऐड करती है, क्योंकि जो एक्सप्लोरेशन वाला पार्ट है इस मूवी का वो बहुत ही खूबसूरत है। कैरेक्टर डायनामिक्स के साथ साथ जिस जगह पर ये कैरेक्टर्स रहते हैं वो भी डायनामिक्स आपको बहुत अच्छे समझ में आएंगे। साउंड डिपार्टमेंट में background sound was good enough कि वो मूवी के सीन्स को थ्रू आउट सपोर्ट करे। बाकी इस मूवी में चार गाने हैं और चारों गाने अच्छे हैं। सीन्स को इमोशनली अपलिफ्ट करते हैं, क्रिंज जैसा बिल्कुल फील नहीं देते, और सीन्स जैसे जैसे चलते हैं तो ये एक नई लेयर ऐड करके देते हैं। तो overall it was very good. Director है इस मूवी के bipin nadkarni. तो ओवरऑल इनका काम अच्छा है, बट थोड़ा सा इन्हें वर्कआउट करना चाहिए था कि स्टोरी में डेप्थ और ऐड की जाए। जैसे कि मैंने कहा कि स्टोरी में प्लॉट होल्स है तो इन्हें इजीली कवर अप किया जा सकता था। बट एक चीज जो मुझे पर्सनली बहुत अच्छी लगी इस मूवी की वो ये कि ये मूवी एक सिंगल प्लॉट पे चलती है और उसका फोकस पॉइंट भी वो एक ही प्लॉट है, यानी कि ये मूवी अपने मुद्दे से कभी डीरेल नहीं होती।
क्या हुआ?
वो रायचंद सिद्धू को बाहर लेके गया है। तुम प्लीज उसे वापस ले आओ। मेरा बच्चा जिंदा है।
बाकी इन कंक्लूजन ये मूवी एक बहुत अच्छी मूवी है जो कि कब आई कब गई किसी को पता ही नहीं चला। और मेरे हिसाब से अगर आपको कंटेंट ड्रिवन मूवीज देखनी अच्छी लगती है तो यार ये मूवी आपकी लिस्ट में ऐड होनी चाहिए। और अगर आप इसे देखने बैठते हो तो इस मूवी में कोई भी गालियां नहीं है, कोई सेक्स सीन्स नहीं है और न्यूड सीन्स नहीं है। आप इसे अपनी फैमिली के साथ बैठ के देख सकते हो। और ये है मेरी साइड से इस मूवी की रेटिंग। और अगर आपने इस मूवी को देख लिया है तो मैं आपके भी व्यूज और ओपिनियंस जानना चाहूंगा कि आपको ये मूवी कैसी लगी। और ये रिव्यू अगर आपको हेल्पफुल और लॉजिकल लगा तो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट रिव्यू में, तब तक ध्यान रखो अपना। Be awesome. Bye bye.